Good evening everyone, welcome to engineers Adda. आप सभी का स्वागत है। मैं शुभम अग्रवाल आपके लिए लेके आया हूँ UPPCL के मोस्ट Expected क्वेश्चन की एक क्लास। ठीक है, तो जिसमें हम करने वाले हैं अलग अलग examination से जो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं मैं आपके लिए लेके आया हूं। तो देखते हैं किस किस examination से क्वेश्चंस हैं, क्या क्या किस किस टाइप के क्वेश्चंस हैं। तो डेली हमारी जो क्लास है वो सात बजे रहती है, आप सभी लोग जानते हैं। ठीक है, और ये देखिए शुरुआत करते हैं। अच्छा, ये हमारा एक रिवीजन बैच भी चल रहा है, जो ज्वाइन करना चाहे कर सकता है। ये मोस्ट Expected क्वेश्चन वाला है, ज्वाइन कर सकता है। ठीक है, और आज जो क्वेश्चन हैं वो UPPCL टॉपिक है हमारा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है यहाँ पे। ठीक है, तो if one acre equals to 100 meter square and 100 acres equals to 1 kilometer square, then 1 kilometer square equals to how much meter square, ऐसा पूछा जा रहा है। एन डब्ल्यू डी ए JE के examination में पूछा गया था। ठीक है, तो सभी बच्चे जल्दी जल्दी आ जाएं, बहुत बढ़िया। इसी तरह से सभी लोग यहाँ पे जुड़ते रहेंगे। हाँ, मैं मार्कर, अच्छा, ओहो हो, पेन तो यहाँ है। <laughs> ठीक है, चलिए, तो कह रहे हैं एक तो इसमें बड़ा छोटा सा दिखाई दे रहा है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लिया जाए। ठीक हो गया, अब चलो ठीक है, छोटा सा ही है तो छोटा सा ही दिखेगा। ठीक हो गया, थर्ड कह रहे हैं भाई। ठीक है, लेट्स ट्राई। देखिए, हम एक बात अच्छे से जानते हैं, ये सब घुमाने फिराने के लिए बात है। कह रहा है एक एकड़ जो है हंड्रेड मीटर स्क्वायर के बराबर है। ठीक है, और कह रहा है कि हंड्रेड एक हेक्टेयर जो है एक किलोमीटर स्क्वायर के बराबर है। हम एक बात अच्छे से जानते हैं, एक बात हम अच्छे से जानते हैं कि भाई एक किलोमीटर जो होता है वो हजार मीटर के बराबर होता है। तो भैया एक किलोमीटर स्क्वायर कितने के बराबर होगा? हजार मल्टीप्लाई बाय हजार मीटर स्क्वायर के। सही बात है। तो भाई एक किलोमीटर स्क्वायर कितने के बराबर हो गया भाई? तीन जीरो और ये तीन जीरो मीटर स्क्वायर कि भैया छह जीरो किसी में दिख रहे हैं क्या? एक दो तीन चार पाँच छह, थर्ड हो गया आंसर। क्लियर है? चलिए थोड़ा सा और ट्राई करते हैं भाई, अगला क्वेश्चन ट्राई करते हैं। सी आंसर आपको दिख रहा होगा। ये देखिए, अगला क्वेश्चन जो है LMRC में असिस्टेंट मैनेजर में पूछा गया था। These are some undesirable elements to be avoided while fixing the alignment. ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में, इसलिए मैंने आपके लिए कोशिश की है कि क्वेश्चंस को लाया जाए। ठीक है, तो क्वेश्चंस आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, these are some undesirable elements to be avoided while fixing the alignment. तो इनमें से बताना है कि इनमें से कौन से ऐसे पॉइंट है जो अनडिजायरेबल हैं। ठीक है, ए है, बी है, जैसे मार्शी लैंड बोला गया कि भाई अगर आप किसी एक अलाइनमेंट को फिक्स कर रहे हैं, एक रोड, एक रोड जब आप बनाते हैं तो एक अलाइनमेंट जब फिक्स करते हैं तो उसका अलाइनमेंट फिक्स करते समय आप उसको कहाँ रास्ते में क्या नहीं, क्या अनडिजायरेबल क्या है, क्या नहीं होना चाहिए।
ठीक है, मार्शी लैंड नहीं होना चाहिए, रिलीजियस प्लेसेस नहीं होनी चाहिए, वाटर लॉक्ड एरिया नहीं होना चाहिए, कॉस्टली स्ट्रक्चर्स नहीं होने चाहिए। क्या देखते हैं भाई, ठीक है, और लाइक जरूर करेंगे सभी बच्चे। देख रहा हूं कि बच्चे जितने यहाँ पे दिख रहे हैं उस हिसाब से मुझे लाइक नहीं दिख रहे हैं। हाँ ठीक है, और जो, और जितने भी नए बच्चे हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें भाई। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए मार्शी लैंड एक ऐसा एरिया, अगर उस, उसके अलाउंग अलाइनमेंट सेट करता हूं तो वो क्या कर सकता है, हम, हमें नुकसान पहुंचा सकता है एक्सीडेंट वगैरह केसेस में। रिलीजियस एरियाज बहुत पॉपुलेटेड होते हैं, वाटर लॉक्ड एरियाज में भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, कॉस्टली स्ट्रक्चर्स भी नहीं होने चाहिए क्योंकि अगर एक्सीडेंट वहां पे हुए तो वहां पे नुकसान बहुत ज्यादा होगा। तो हम कभी भी अलाइनमेंट इनको ध्यान में रखते हुए रखते हैं कि भाई यहाँ से कम से कम गुजारें, इनसे थोड़ी सी डिस्टेंस बना के रखें, ठीक है ना। इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ए बी सी डी सारे हो जाएगा, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है ना, बिल्कुल। चलिए थोड़ा सा और ट्राई करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे आंसर का वेरिएशन बहुत ज्यादा था, ठीक है ना, फोर्थ भी था सिर्फ बी और डी, ठीक है, आंसर वन भी था, आंसर टू भी, तो बहुत वैरायटी देखने को मिली आप लोगों के, लेकिन आंसर क्या होगा, थर्ड होगा, ठीक है। LMRC ने ये पूछा था असिस्टेंट मैनेजर में। चलिए और ट्राई करते हैं भाई। ये देखिए एक क्वेश्चन है बहुत बढ़िया, to enhance the accuracy of the measurement. अगर आप कोई मेजरमेंट का काम कर रहे हैं और उसकी एक्यूरेसी को एनहेंस करना है आपको, which of the following point is important when selecting a site for a baseline। जब आप एक बेसलाइन, क्योंकि हमने क्या कहा था जब सर्वेइंग में कर रहे थे कि सबसे ज्यादा प्रिसीजन के साथ हमें main line, base line, check line, tie line, हमारे पास चार टाइप की लाइन थी, इसमें सबसे ज्यादा प्रिसीजन के साथ मैं बेस लाइन को मेजरमेंट कर रहा था और ये भी कह रहा था कि लॉन्गेस्ट कॉर्ड होगी किसी एरिया की, ये बात करी थी हमने, ठीक है। तो हमने ये कहा था कि भाई मैक्सिमम प्रिसीजन के साथ इसको मेजर करना है और इन्वर्ट टेप की मदद से मेजर करूंगा क्योंकि मैक्सिमम प्रिसीजन वही देता है। लेकिन क्या ध्यान में रखते हुए ये पूछा जा रहा है यहाँ पे, site should be as away as possible from the satellite points, या the ground should be free from obstacles, रास्ते में कोई रोड़े नहीं आने चाहिए, जमीन बाधाओं से मुक्त होना चाहिए, ठीक है। Ground should be free from sunlight, ठीक है, किसी भी तरह की रोशनी नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। The ground should be of uniform gradient to all the sides from the centre, ठीक है, सभी तरफ से समान ढाल वाली होनी चाहिए, ठीक है। तो किस तरह से आंसर करेंगे देखते हैं भाई। हाँ, और मैं देख रहा हूँ काफी बच्चे जो हैं अब अटेंटिव भी रहने लग गए हैं और रेगुलर भी रहने लग गए हैं, लेकिन जो लोग अभी भी जिनको भी नहीं पता है कि सात बजे क्लास होती है, सभी बच्चे उसको शेयर जरूर करा करें, ठीक है ना। और सेशन पसंद आते हैं तो कमेंट करके जरूर बताया करो, ठीक है ना। आपके कमेंट से पता चलता है कि मुझे और कितनी मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है, आप लोगों के लिए। द ग्राउंड शुड बी, मेरे हिसाब से the ground should be free from any obstacles, ठीक है। जब भी अगर कोई रास्ते में कोई ऑब्स्टिकल नहीं होंगे, परेशानियां नहीं आएंगी, कोई बाधाएं नहीं आएंगी, तो ज्यादा से ज्यादा एक्यूरेसी के साथ मैं काम कर पाऊंगा। सनलाइट से मुझे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, मुझे ग्रेडियंट से फर्क नहीं पड़ता, मैं करेक्शन लगा लूंगा, ठीक है। सैटेलाइट स्टेशन, टेम्पररी स्टेशन होते हैं ना, मुझे कोई भी रास्ते में ऑब्स्टिकल नहीं चाहिए ताकि मैं किसी भी, क्योंकि ये क्या है सैटेलाइट स्टेशन या अनयूनिफॉर्म ग्रेडियंट क्या है, ऑब्स्टिकल ही तो एक तरह का, ठीक है। तो ऑब्स्टिकल्स नहीं होने चाहिए, ऑब्स्टिकल्स कई टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं भाई, आंसर बी हो गया। अगला देखते हैं, Which type of survey is used for determining the different strata in the earth crust? Haryana SSC JE का सवाल है, ठीक है। आपसे पूछा गया कि भाई which type of survey is used for determining the different strata in the earth crust. Earth crust में आपको अगर अलग-अलग, जैसे भैया ये अर्थ है आपके पास, अर्थ के अंदर अलग-अलग टाइप की सॉइल प्रेजेंट है, अलग-अलग टाइप का कहीं पर कैसा पत्थर प्रेजेंट है, कहीं पे कुछ प्रेजेंट है, कहीं पे कुछ प्रेजेंट है। अभी हाल ही में ही उत्तर प्रदेश के अंदर सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही आपको जो गोल्ड रिजर्व मिला है बहुत बड़ा, जो कि इंडियन इकोनॉमी के हिसाब से जितना भी रिजर्व हमारा प्रेजेंट का है इंडिया का, ठीक है ना, उसका पांच गुना रिजर्व है। तो एक बहुत बड़ी खोज है ये इंडिया के लिए, ठीक है। ये आज ही की न्यूज है मेरे हिसाब से, ठीक। तो अगर ऐसा है तो भाई ये किस तरह का सर्वे कहलाएगा? मिलिट्री सर्वे कहलाएगा, माइनिंग सर्वे कहलाएगा, जियोलॉजिकल सर्वे कहलाएगा या इंजीनियर सर्वे कहलाएगा, ठीक है ना। तो हम क्या आंसर देखें भाई, बहुत बढ़िया, शानदार आंसर कर रहे हैं, जियोलॉजिकल सर्वे, ठीक है। हरियाणा SSC JE का सवाल, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग, ठीक है। तो जिनका नहीं भी आ रहा है कोई बात नहीं, वो सही कर लेंगे अपने पास, ठीक है। हरियाणा SSC JE का एक और सवाल है कि एक स्क्वायर यार्ड कितने स्क्वायर फीट के बराबर होता है। देखिए कितने सिंपल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कि ये नहीं जानते कि एक स्क्वायर यार्ड में, सब जानते हैं कि भैया एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, सबको पता है। एक किलोमीटर के अंदर हजार मीटर होता है, सबको पता है। लेकिन एक स्क्वायर यार्ड में कितने स्क्वायर फीट होते हैं, ठीक है। तो एक स्क्वायर यार्ड में नौ स्क्वायर फीट होते हैं। कितने? नौ स्क्वायर फीट। आंसर दो बन गया। मैं एक दो और भी डेटा आपको दे देता हूं। एक स्क्वायर फीट में, फुट कह लो फीट कह लो, एक ही बात होती है। कई जगह फुट लिखा होता है, कई जगह फीट लिखा होता है, एक ही बात होती है, ठीक है। एक स्क्वायर फुट में 0.09, ठीक है, 0.092 स्क्वायर मीटर होते हैं। हम बहुत मेजरमेंट मीटर में करते हैं, इसलिए मैं आपको मीटर में कन्वर्जन की वैल्यू बता देता हूं, अपने पास नोट करके रखेंगे, ठीक है। इसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्लास के बाद अटैच हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं, एक स्क्वायर यार्ड, क्योंकि स्क्वायर यार्ड के टर्म से पूछा गया है इसलिए मैं इस डेटा को भी आपको दे देता हूं। एक स्क्वायर यार्ड जो है वो 0.83 स्क्वायर मीटर के बराबर होता है। ये जरूर याद रखें, कुछ याद रखें ना रखें, ये जरूर याद रखें, ठीक है। और पहला वाला तो आप जानते ही हैं, ये तो क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा ही जा चुका है ऑलरेडी, ठीक है। और देखते हैं भाई, ठीक है, क्या feet is plural and foot is, अच्छा <laughs> चलिए बहुत बढ़िया बात है। और ट्राई करते हैं भाई। तो आंसर तो आप देख ही पा रहे होंगे बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, the standard meridian of India is, ठीक है, बहुत बार आप जानते हैं कि भैया ये जो घड़ी है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इंडिया में इस घड़ी का जो टाइम है वो कहां से नापा जाता है, इलाहाबाद से नापा जाता है। इलाहाबाद, इंडिया, इंडिया में इलाहाबाद से, जिसको अब आप प्रयागराज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, इसको आप प्रयागराज के नाम से भी जानते हैं। यहां पे इलाहाबाद के अंदर एक जगह है, उसका नाम है नैनी। क्या नाम है? नैनी नाम है। उस जगह पे ये स्टैंडर्ड मेरिडियन लाई करती है, ठीक है। और वर्ल्ड की, ठीक है, वर्ल्ड का जो टाइम है पूरी दुनिया का, ये ग्रीनविच से चलता है, ये याद रखेंगे, ग्रीनविच, ठीक है, ग्रीनविच। आप देखते होंगे कि आपकी घड़ी के अंदर या आप जब मोबाइल में टाइम सेलेक्ट करते थे तो जीएमटी लिखा आता था, जीएमटी प्लस 530। इंडिया के लिए आप जीएमटी प्लस 530 सेलेक्ट करते हैं क्योंकि ये ग्रीनविच मेरिडियन टाइम से हमारा जो टाइम है साढ़े पांच घंटे आगे चलता है, इसलिए हम प्लस कर लेते थे, ठीक है। तो इंडिया का ये ग्रीनविच मेरिडियन टाइम जो है, ये स्टैंडर्ड मेरिडियन इंडिया में कहां पे लाई करती है, इलाहाबाद में लाई करती है, जो कि कितने पे है, 82 डिग्रीज 30 मिनट पर, ठीक है ना, 82 डिग्रीज 30 मिनट। बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद जी अर्चना जी। हाँ, प्रयागराज के नैनी से, बहुत बढ़िया, अच्छा कर रहे हैं आप लोग, बी आंसर, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। तो किस तरह से, ठीक, थोड़ा सा और ट्राई कर लेते हैं भाई। What is the dimension of A one size drawing sheet, ठीक है, हरियाणा SSC JE के अंदर एक बहुत सिंपल सा सवाल पूछा गया कि रोज आप जाते हैं प्रिंट आउट निकलवा के लेके आते हैं, कहते हैं A four sheet, A four size की शीट में निकाल के दे दो भैया प्रिंट आउट, ठीक है ना। तो A one, A two, A three, A four किसी भी साइज की शीट का साइज पूछा जा सकता है आपसे, हालांकि यहां पे ए वन साइज पूछा गया है, ठीक है। तो देखते हैं भाई स्टूडेंट्स क्या कहना चाहते हैं। हरियाणा SSC JE का सवाल, ठीक है। तो जो भी बच्चे यहाँ पे नए हैं वो थोड़ा ध्यान रखें कि अपनी क्लास डेली सात बजे होती है, ठीक है, और सात बजे सिविल की क्लास मतलब सात बजे फिक्स है, ठीक है ना। और आपके लिए IS code four five six two thousand का एक पंद्रह मिनट का कैप्सूल रोज मंडे टू फ्राइडे मैं आपके लिए लेके आता हूं आठ बजे, उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। आपका सीमेंट, कंक्रीट, आरसीसी सब उसी पे टिका हुआ है, ठीक है। हाँ, अपने कमेंट करके जरूर बताया करो, ठीक है। जो भी इच्छा है, अच्छा लगता है तो भी बताओ, नहीं लगता है तो भी बताओ, अगर नहीं लगेगा तो उसको सुधार किया जाएगा आपके लिए, हाँ आंसर ए कह रहे हैं भाई, देख लेते हैं भैया, आंसर इज बी, 594 इंटू 841 एम एम। मैं आपको पूरी टेबल दे देता हूं, ये लीजिए टेबल, ठीक है। A naught size, A one size, A two size, A three size, A four size, सारे साइज मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं आप लोगों के लिए। अगर ए जीरो साइज है तो eight forty one into one one eight nine, अगर ए वन साइज है तो A five ninety four into eight forty one, five ninety four into eight forty one, ठीक है। ए फोर जो जनरली हम इस्तेमाल करते हैं वो कितना होता है, one forty eight into two hundred and ten M M, ठीक है। मतलब 14.8 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय 21 सेंटीमीटर की शीट होती है जिसमें हम प्रिंट आउट करा के लेके आते हैं। तो आपसे अगली बार एक सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि जनरली जिस ए फोर साइज पे आप प्रिंट आउट कराते हैं, या फिर आपको ऐसा भी लिख के ना दे कि, कि आपसे कहेगा जो जनरली आज की डेट में यूजुअली इस्तेमाल होता है वो कौन सा साइज होता है, तो जी वो ए फोर साइज होता है जो नॉर्मल प्रिंट आउट्स के लिए आप इस्तेमाल करते हैं। उसका साइज कितना होता है ये भी पूछ ले तो आप बता सकते हैं one forty eight into two hundred and ten M M. I hope you all are clear. तो इसी से लाइक जरूर करिए, ठीक है ना। हाँ ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, plumb bob lines at two different places in plane survey are, ठीक है। अब बहुत लोगों को ये नहीं पता है कि प्लम बॉब लाइन का मतलब क्या होता है, तो मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूं, ठीक है, प्लम बॉब लाइन को समझाने का। ठीक, चलिए मैंने क्वेश्चन को इसलिए थोड़ा सा छोटा कर दिया है आपके लिए ताकि मैं समझा सकूं। ये आपका अर्थ सरफेस है, इस अर्थ के सरफेस के ऊपर मैंने क्या किया, एक स्टाफ रख दिया, ठीक है। और स्टाफ क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, किसी भी जगह पे आप सरफेस ऑफ द अर्थ पे रख दो। मैंने यहां पे भी रख दिया, ये देखिए, मैंने सरफेस पे यहां भी रख दिया तो यहां के लिए परपेंडिकुलर ये होगा, ये देखिए, यहां के लिए परपेंडिकुलर ये होगा। प्लम बॉब आपने देखा होगा एक लट्टू सा होता है, कैसा होता है, लट्टू सा, ठीक है, जो राजमिस्त्री आता है लेके आता है और ऐसे नाप के देखता है, लट्टू सा, ठीक है। तो सेंटरिंग करने के काम आता है, मैंने उसी की मदद से यहाँ पे सेंटरिंग कर ली। अगर आप देखें तो कम डिस्टेंस पे मुझे क्या curvature of the earth consider करना पड़ रहा है, नहीं करना पड़ रहा, प्लेन सा नजर आ रहा है। ये कहलाता है प्लेन सर्वे। ये क्या कहलाता है, प्लेन सर्वे कहलाता है। लेकिन जब लॉन्ग डिस्टेंस है तो देखिए कर्वेचर इफेक्ट में आ रहा है, ये देखिए, ठीक है। तो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए ये देखिए लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है, curvature is considered, curvature is considered, curvature को कंसिडर किया जाएगा लॉन्ग डिस्टेंस के लिए, ठीक है ना। तो जब ये कह रहा है कि अगर प्लम बॉब, अब देखो क्वेश्चन पे वापस आ जाते हैं, plumb bob lines at two different places in plane survey are, ठीक है, प्लेन सर्वे में हमें देखने को मिल रहा है कि प्लम बॉब लाइंस क्या हैं, ये प्लम बॉब लाइन है, ठीक है, ये प्लम बॉब लाइन है और ये कैसी दिख रही है, पैरेलल दिख रही है। तो ऑप्शन के हिसाब से चले जाते हैं भाई। ये देखिए भैया पैरेलल टू ईच अदर, ये थर्ड ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन क्लियर है, बहुत बढ़िया। देखिए बहुत बच्चों ने आंसर सी भी किया है, बहुत अच्छा आंसर किया, कुछ लोगों ने वन और टू भी आंसर दिया है, ठीक है ना। तो मैं आपको बताना चाहूंगा जिसने वन आंसर दिया है वो कह रहे cut at the centre of the earth, बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन वो किसके लिए कह रहे हैं, ये पहला वाला ऑप्शन ये कह रहे हैं जियोडेटिक सर्वे के लिए, जियोडेटिक सर्वे जो कि हमने लॉन्ग डिस्टेंस के लिए किया, जिसमें हम कर्वेचर ऑफ द अर्थ को कंसिडर कर रहे थे। आई होप सबको ये क्लियर होगा, ठीक है। मैं एक बार फिर से दिखा देता हूं आप लोगों को, ये सर्वे था जिसमें सेंटर ऑफ द अर्थ पे जाके क्या हो रहा था, ये इंटरसेक्ट कर जा रही थी, ठीक है। जहां पे plumb bob line centre of the earth पे क्या कर जाएं, इंटरसेक्ट कर जाएं, उसको हम क्या बोलते हैं, जियोडेटिक सर्वे बोलते हैं, और उसमें हमें कर्वेचर ऑफ द अर्थ को कंसिडर करना पड़ता है, ठीक है। थोड़ा सा और ट्राई करते हैं, थोड़ा सा और बढ़िया करते हैं, ठीक है ना। मैं देख रहा हूं आपने लाइक नहीं करा यार, ठीक है ना, लाइक वाइक करो, चलो फटाफट लाइक करो, 200 लाइक होने चाहिए फटाफट। अब आगे बढ़ते हैं फिर, बहुत बढ़िया नितंत, ठीक है, 200 लाइक पे आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी करो जल्दी। सरोज बहुत बढ़िया, मैनाज बहुत शानदार, तुषार बहुत बढ़िया। कह रहे हैं सर यूकेपीएससी के JE का पेपर सेंड किया था प्रमोद सिंह, ठीक है देख लेते हैं, ठीक है ना। आज मैं बहुत अलग अलग एग्जामिनेशन से, AE JE अलग अलग एग्जामिनेशन से जो अच्छा क्वेश्चन है निकाल के लेके आया हूं। JE के भी क्वेश्चन है, AE के भी क्वेश्चन है, ठीक है ना। हाँ बहुत बढ़िया बटरफ्लाई जी रांची से हैं, रांची के बच्चे बहुत मेहनती होते हैं यार, बहुत मेहनती होते हैं। बिहार के यूपी के बच्चे बहुत मेहनती हैं भाई, मानना पड़ेगा ये बात। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वन माइक्रोन इज इक्वल टू। आप सॉइल के अंदर अक्सर साइज पढ़ते हैं कि भैया जो सॉइल का सैंड के साइज का पार्टिकल है, आप कहते हैं भाई जीरो पॉइंट फोर सेवन फाइव है, यही कह रहे हैं, सही कह रहा हूं कि गलत कह रहा हूं मुझे नहीं पता। देखो हाँ तुम कहोगे तो ठीक है, हाँ चलो तुम ही बताओ भैया, अब मैं फोर पॉइंट सेवन फाइव बता, अच्छा अरे मुंह से निकल गया, <clears throat> जल्दी बताओ भाई।
नहीं नहीं पूरे इंडिया के होते हैं यार मेहनती, लेकिन अभी एक्चुअली क्या है, मैं देखता हूँ अगर मैं एक बच्चे को बोलता हूँ ना कि ऐसा करना है, तो मैंने रिस्पॉन्स रेट, मेरे पास पूरा डेटा आता है कि कहाँ का बच्चा देख रहा है वीडियो को, कहाँ का बच्चा लाइक कर रहा है, कहाँ का बच्चा कमेंट कर रहा है, ठीक है। तो मैंने देखा कि अगर मैं बोलता हूँ कि लाइक करो तो उसमें सबसे ज़्यादा रिजल्ट जो दिखाता है यूपी और बिहार के बच्चों का दिखाता है कि अगर मैं उनको एक चीज़ बोल देता हूँ कि ऐसा करना है तो वो करते हैं, ठीक है। अदर स्टेट्स का कंपैरेटिवली बहुत लो रिजल्ट आता है, मैं आपको देखिए दिल की बात बोल रहा हूँ अपने, ठीक है। और ये रिजल्ट मैं चाहता हूँ कि अदर स्टेट्स भी थोड़ा सा आगे बढ़ाएं इसको, ठीक है। हाँ ठीक है, टेंथ का कह रहे हैं थर्ड, बहुत बढ़िया। Ten to the power minus three, मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा बड़ा भी कर देता हूं आप लोगों के लिए, ये देखिए, ठीक है। अब थोड़ा सा विजिबिलिटी अच्छी आ रही होगी। वन माइक्रॉन इज इक्वल टू, ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है, कि एक माइक्रॉन जो होता है वो ten to the power minus three M M के बराबर होता है और ten to the power minus six metre के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ के हिसाब से तो थर्ड आंसर बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अंकित ने आंसर किया है बहुत अच्छा कि सैंड के साइज का जो पार्टिकल है वो 4.75 एम एम से लेके किसके बीच में, 75 माइक्रोन के बीच में। आप 75 माइक्रोन को आपको एमएम में चेंज करना हो तो आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। UPPCL JE का सवाल, ठीक है। अगला ट्राई कर लेते हैं भाई। अगला सवाल, if the magnetic Uttarakhand JE 2016, if the magnetic quadrantal bearing of a line is south 46 degree 30 minutes west and magnetic declination at the place is 2 degree 30 minutes east, the true whole circle bearing of that line will be. यदि किसी रेखा की चुंबकीय, पता नहीं इतनी हिंदी तो मुझे भी नहीं आती, छोड़ देता हूं, <laughs> ठीक है, इतनी हिंदी भैया हमने पढ़ी नहीं, देखो सही बात बताएं, ठीक है, लेकिन हिंदी में जो भी आपके लिए करा सकते हैं वो जरूर कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, ठीक है। चलिए तो ऐसा करते हैं, देखिए मैंने एक चीज आपको बताई थी, हमेशा जब भी ऐसा सवाल आए सबसे पहले आपको क्या बनाने का है, ये देखिए ट्रू मेरिडियन बनाने का। ट्रू मेरिडियन का लोकेशन हमेशा फिक्स रहता है, true north, true south, true east, true west, ठीक है। मेरे पास कोई फॉर्मूला नहीं है, बिना फॉर्मूले के, बिना फॉर्मूले के, ठीक। ये देखिए भाई, अब मैग्नेटिक मेरिडियन, भैया डिक्लिनेशन ईस्ट में हुआ है तो मैग्नेटिक मेरिडियन भी ईस्ट में मिलेगी। डिक्लिनेशन जिस तरफ हुआ उस तरफ मैग्नेटिक मेरिडियन बना दो, तो मैग्नेटिक नॉर्थ, मैग्नेटिक साउथ, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि भाई जो डिक्लिनेशन है वो कितने का है, टू डिग्री थर्टी मिनट, ठीक है भाई, ये लीजिए डेल्टा लिख देता हूं और डेल्टा का वैल्यू कितना है, टू डिग्री थर्टी मिनट, ठीक है। हाँ ठीक, इसके बाद कह रहा है कि क्या है, मैग्नेटिक बियरिंग दी है, ठीक है भैया, लाइन हमने ये बना ली और मैग्नेटिक बियरिंग कितनी, साउथ से दी है वेस्ट की तरफ, मैग्नेटिक है, ये देखिए साउथ साउथ वेस्ट में मैंने बना दी लाइन, ठीक है। और ठीक है भैया, ज्यादा मेहनत करवा रहे हो हमसे, हैं, ये लाइन थोड़ा गड़बड़ा गई है, इसको सही कर दें वरना बुरा मान जाएंगी। लाइन है भाई, कुछ भी मान सकती हैं। ये देखिए, अब भैया ये दिए हुए हैं कि मैग्नेटिक बेयरिंग, मैग्नेटिक बेयरिंग मैं जानता हूं मैग्नेटिक साउथ से मेजर करूंगा वेस्ट की तरफ, और कितना 46 डिग्री 30 मिनट, ठीक है। ट्रू बियरिंग कैसे मेजर की जाएगी लाइन की, ट्रू बियरिंग ट्रू साउथ से मेजर की जाएगी। अगर मैग्नेटिक बियरिंग मैग्नेटिक साउथ से हो रही है तो ट्रू बियरिंग ट्रू साउथ से होगी, लो कर देते हैं, ठीक है। ये एंगल डेल्टा है तो ये भी एंगल डेल्टा ही होगा भैया। अब देखने पता चल रहा है कि ट्रू बियरिंग जो कि ये है, ये क्या होनी चाहिए, मैग्नेटिक बियरिंग जो कि 46 डिग्री 30 मिनट है, और डेल्टा जो कि हमें क्वेश्चन में कितना दिया है, दो डिग्री 30 मिनट दिया है, इसको प्लस कर देते हैं तो भैया आ जाएगा 46, 48 और 49 डिग्री। ओ हो हो, 46, 48 और किसमें, होल सर्किल में पूछा गया है, अच्छा अच्छा अच्छा, 49 डिग्री, ठीक है भैया। तो ऐसा करते हैं, इसको मार्क कर देते हैं दूसरे से, किसी लाल पेन से, कि भैया ये पूरा एंगल जो है 49 डिग्री आ गया है, लेकिन होल सर्किल बेयरिंग में पूछा गया इस लाइन का, तो भैया यहां से चल के आना पड़ेगा पूरा, तो भैया इसमें क्या करना पड़ेगा, 180 ऐड करना पड़ेगा 49 में, ठीक है। और ये देखने पता चल रहा है कि भैया ये तो 129 डिग्री बैठेगा। ओहो अच्छा सॉरी 229, और आंसर ए बन गया। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो बच्चों ने आंसर किया है 180। रिजू बहुत बढ़िया, तुलसी बहुत बढ़िया, विक्रम बहुत बढ़िया, प्रियंका, सुरेश, मनोज, सोनू, हकीम, रेशमा, प्रभात, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो आई होप सबको समझ में आया है, सबको समझ में आया तो कमेंट करके बताएं सर क्लियर है, तब मैं आगे बढ़ता हूं, ठीक है। और लाइक ज्यादा से ज्यादा करने हैं आपको। तुषार प्रिंस कह रहा है ए फोर साइज दो सौ दस इंटू नाइन ट्वेंटी से, ठीक है भैया, बहुत बढ़िया। कह रहे today is my fiftieth class. <laughs> हाँ संदीप, संदीप भी आए भाई, संदीप जी ठीक है, बिल्कुल बात करेंगे आपकी। हाँ एक बच्चे का यहाँ पे कहना है कि सर मैं कंबाइंड बुक कौन सी लूं, एक बात बताइए, अगर आपको बुक ही लेनी है तो मेरी क्या जरूरत है आपको, मैं ये क्वेश्चन आपको क्यों करा रहा हूं।
<laughs> चलिए ठीक है, आंसर ये हो गया। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं भाई। Agonic line is the line joining having, ठीक है, हरियाणा एसएससी, एस, हरियाणा ट्रिपल एसबी में पूछा गया इस तरह से, छत्तीसगढ़ बोर्ड में इसी को दूसरे भाषा में पूछ लिया गया। क्वेश्चन सेम था, क्वेश्चन सेम था, टेक्निकल जी ध्यान दे रहे हैं आप, क्वेश्चन सेम था लेकिन पूछने का तरीका बदल दिया गया था। हमेशा डेटा सेम होता है लेकिन क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल दिया जाता है, ठीक है। अब कह रहा है कि agonic line is the line joining points having, या agonic line passes through the point of, दोनों एक ही बातें हैं, ठीक है। थ्रू द पॉइंट ऑफ मैं आपको बताना चाहूंगा जीरो डिक्लिनेशन, ठीक है। ऐसे एक बार और पूछा गया आइसोगोनिक लाइन, आइसोगोनिक भी पूछा जा चुका है। आइसोगोनिक वो होती है जो सेम डिक्लिनेशन से पास करती है, सेम डिक्लिनेशन से पास करती है। तो एगोनिक पूछ ले आप बता सकते हैं, आइसोगोनिक पूछ ले आप बता सकते हैं। तो आंसर कितना होगा, वन हो गया, सही है। आई होप सबको क्लियर होगा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। थोड़ा सा और ट्राई करते हैं भाई। ये देखिए बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन लाए हैं, देख के डरना मत, देखो हाँ पहले बता दे रहे हैं, इसलिए क्वेश्चन को थोड़ा बड़ा कर देते हैं आपके लिए। हाँ डरने वरने का कोई जरूरत नहीं है, टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। ये देखो हम थोड़ा सा साइड हो जाते हैं, तुम देखो पढ़ो और बताओ, ठीक है। ये लो भैया, A leveling work was carried out along a falling gradient using a dumpy level. एक थियोडोलाइट, एक डम्पी लेवल का आपने इस्तेमाल किया और एक काम किया बहुत बढ़िया, ठीक है, और आपने रीडिंग ले ली। Having a staff of three metre length, एक स्टाफ ले लिया जिसकी ऊंचाई कितनी थी, तीन मीटर थी, और जमीन में लगा दिया। कह रहा है the following successive readings were taken, one point triple five, two point seven four, zero point seven five, one point seven nine metre. ये क्वेश्चन सबसे पहले मैंने LMRC में देखा था, उसके बाद कई एग्जामिनेशन में पूछा गया, SSC JE 2019 में भी पूछा गया। What is the correct order of book through the four readings in the field book, ठीक है, बताइए। देखिए भाई स्टूडेंट साहब, JE साहब बताना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा। हाँ तुम सोच रहे हो ऐसे चल जाएगा क्या? <laughs> बताओ भाई JE साहब, लाइक वाइक नहीं हो रहा है क्यों? कह रहे हैं आंसर क्या कह रहे हैं, वन टू ए बी सी। अब देखिए कई सारे आंसर आए हैं। चलिए ठीक है, समय इतना पर्याप्त है इसके लिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप छोटा कर दिया जाए भाई क्वेश्चन को वापस। हाँ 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 हाँ, वाह बढ़िया लग रहा है अब, ठीक है। आप देखिए रीडिंग क्या क्या दिया गया है, वन पॉइंट फाइव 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 कि भैया मैंने स्टाफ रखा, ये थियोडोलाइट रखा, ये, और इस पे रीडिंग ले लिया 1.555। स्टाफ का जीरो कहां पे होता है, यहां पे होता है, ठीक है भाई। उसके बाद कह रहा है कि 2.74 मिली, मतलब क्या हुआ मामला, ऐसा हुआ 2.74 मिली, इसका मतलब यह है कि ग्रेडियंट गिर गया। ये आपने स्टाफ वहीं पे रखा हुआ है, ये देखिए ये, फिर आपको वैल्यू कितनी मिली 2.74, ठीक है। अब इसके बाद ये तो पहली रीडिंग जो आपने ली हमेशा कौन सी होती, अच्छा ये तो मैंने उल्टा बना दिया, एक minute, sorry, I am very really sorry. ये देखिए थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा, बात सही है बिल्कुल कि भैया आपने कहीं पे स्टाफ रखा, स्टाफ रख, सॉरी थियोडोलाइट रखा, जो भी आप पहली रीडिंग लेते हैं उससे कौन सी लेते हैं हमेशा बैक साइड रीडिंग। ये स्टाफ रख के बैक साइड रीडिंग ले ली और 1.555 ले ली, ठीक है ना। तो पहली रीडिंग हमेशा बैक साइड रीडिंग होती है, इसलिए बैक साइड तो सब में दिया हुआ, देख रहे होंगे आप ध्यान से। फिर उसके बाद दूसरी कोई रीडिंग ली और आपको रीडिंग ज्यादा मिली, कितनी मिली, 2.74 मिली। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें, कभी भी कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया गया आप आंसर कर पाएंगे, ठीक है ना। JE AE GATE किसी भी लेवल में पूछा जा सकता है, SSC JE 2019 में पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद कहा गया कि 0.75, आप जब भी वैल्यूज में ड्रास्टिक चेंज देखें, क्या देखें, ड्रास्टिक चेंज देखें। पहले 2.74 आ रही थी और एकदम से वैल्यू क्या हो गई, बदल गई। जब भी वैल्यू इस तरह से एकदम से बदल जाए आप समझ लेना कि थियोडोलाइट को शिफ्ट कर दिया गया है और यहां से थियोडोलाइट उठा के वापस क्या रख दिया गया, कहीं यहां पे रख दिया गया और आपसे वैल्यू ली गई, जो वैल्यू कितनी मिली 0.75। मतलब इससे आपने जो लास्ट रीडिंग ली वो ये थी 2.74, ये रीडिंग फोर साइड हो गई। इससे फिर से पहली ली तो बैक साइड, एक ही रीडिंग बची है, मतलब आप आगे फोर साइड रीडिंग ही ली होगी, मतलब बैक साइड, ना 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 ये तो नहीं बैठी, back side fore side, back side fore side, answer 1 हो गया। Back side fore side, back side fore side, clear है? I hope सबको क्लियर होगा। बैक साइड फोर साइड बैक, बहुत बढ़िया सरोज, ठीक है ना, तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। और आप इस तरह के पॉइंट पे हो जहां पे आप क्या करते हैं, फोर साइड और बैक साइड रीडिंग एक साथ एक ही पॉइंट पे लेते हैं, इसको चेंज पॉइंट कहा जाता है। हमेशा चेंज पॉइंट पे, चेंज पॉइंट पे माय डियर फ्रेंड्स आपको फोर साइड और बैक साइड रीडिंग दोनों मिलती हैं, आपसे पूछा जा सकता है। और इस चेंज पॉइंट को टेम्पररी बेंचमार्क भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Temporary benchmark. I hope सबको ये क्लियर होगा, ठीक है। तो आंसर इज ए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, इसको लेवल बुक में, फील्ड बुक में डाला जाता है। ब्लू स्काई है, आसमान से भी बड़े हो भाई तुम तो, क्यों JE? चलिए ठीक है, आई होप सबको क्लियर है, तो क्लियर है लिख के जरूर भेजा करो। देखो ठीक है, चलिए थोड़ा सा और ट्राई करते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, हिमाचल SSC JE का है, सीआरपीएफ ने भी पूछा था ये सवाल। ठीक है, perpendicular offset from the junction of transition curve and circular curve to the tangent is equal to. भैया पहले तो मैं थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा, ठीक है, थोड़ा सा कोशिश करें कि सुने इस चीज को। देखिए एक ट्रांजिशन कर्व वो कर्व होता है जब किसी एक सर्कुलर कर्व को, आप रोड में जाते होंगे ना, बिल्कुल गाड़ी दौड़ाते हुए हैं, JE आज गाड़ी चलाएगा, चला रहा है देखो अब, ठीक है, तो सीधे रास्ते में पहुंचे तुम, निकले, लेकिन सीधे रास्ते से बीच में आ गया मोड़, सनी देओल तो थे नहीं तो हैंडपंप की तरह उखाड़ के ले जाते ना ना, तो तुम्हें दे दिया गया बीच में अपने आप से एक छोटा सा कर्व, ठीक है, मैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, छोटा सा कर्व, ये देखिए, इस कर्व को बोला जाता है ट्रांजिशन कर्व। ट्रांजिशन, ये ट्रांजिशन कर्व जो होता है जब ये एक सर्कुलर कर्व के साथ मिलता है, किसके साथ, एक सर्कुलर कर्व के साथ मिलता है, तो टेंजेंशियली मिलता है, टेंजेंशियली मिलता है। कैसे मिलता है? टेंजेंशियली मिलता है। तो कह रहा है परपेंडिकुलर ऑफसेट, मतलब 90 डिग्री पे जो ऑफसेट ड्रॉ किया, मतलब ये टेंजेंशियली जो पॉइंट पे मिलेगा तो 90 डिग्री पे, मतलब perpendicularly from the junction of transition curve and circular curve. वो कौन सा है? वो ये जंक्शन है, वो ये जंक्शन है, ठीक है। कहता है circular curve to the tangent which is equal to, किसके बराबर होता है? तो मैं आपको बताना चाहूंगा four times of the shift, four times of the shift. और शिफ्ट ऑफ द कर्व कितना होता है? L square upon twenty four R, मतलब इसका कितना हो जाएगा? L square upon six R. Value, value पूछ ले बता देना, कितने टाइम्स होता है पूछ लिया बता दिया, फोर टाइम्स होता है। क्लियर है? आई होप सबको, ठीक है ना, सबको क्लियर है, बहुत बढ़िया। Four times the shift of the curve, ठीक है, बहुत बढ़िया सवाल था सीआरपीएफ का भी। तो देखिए एक माइंडसेट होता है स्टूडेंट का, मैं आपको बता देता हूं, बच्चा परेशान हो जाता है। कैसे परेशान हो जाता है मैं बताऊंगा, ठीक है, कि जब वो एक क्वेश्चन जैसे कि हिमाचल प्रदेश में पूछा गया और मैं हिमाचल प्रदेश का क्वेश्चन कराता हूं, कहता हूं सर JE में सवाल पूछा गया था, तो कहता है कि नहीं सर सीआरपीएफ के सवाल कराओ। भैया क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, देखो दिख रहा है 2015 में पूछा गया, 2017 में सीआरपीएफ ने पूछ लिया, ठीक है। तो आप बस जैसा मैं कहता हूं उस हिसाब से मूव करते रहिए। डीएमआरसी का जो एनालाइजर किया था उसमें भी आपने देखा होगा 95% वो सवाल हैं जो हमने यहां क्लास में किए हैं, ठीक है, जो कुछ यूट्यूब में किए थे, कुछ पेड क्लास में किए थे। जितने बच्चे हमारे पेड क्लास में यूट्यूब में एज वेल एज पढ़ रहे हैं उन्होंने 95% सवाल किए हैं। हकीम अंसारी जी, ठीक है ना, क्लियर है? अब चलिए अगला ट्राई कर लेते हैं भाई, बहुत बढ़िया question. If the pitch is 6 centimetre, pitch दी दी गई है, ठीक है, स्टील का सवाल है, पिच 6 सेंटीमीटर दे दी गई। उसके बाद कहा गया कि रिवेट वैल्यू जो है, रिवेट वैल्यू कितनी है, 4 टन है भाई, उसके बाद कहा गया था number of required required, number N पूछा है कितने नंबर ऑफ रिक्वायर्ड चाहिए होंगे for a riveted connection carrying an eccentric load. Eccentric load कितना ले रहा है भैया वो 15 टन, और इसेंट्रिसिटी कितनी एट 30 सेंटीमीटर। ओहो हो, तो भैया एक चीज तो मुझे पता है कि अगर इसेंट्रिसिटी होगी, ठीक है, इतना सिविल तो मैं पढ़ चुका हूं और पढ़ा भी चुका हूं मैं आपको कि स्टील के लेक्चर्स आपके लिए अवेलेबल भी हैं प्लेस में, ठीक है, मैंने आपको पढ़ा हुए भी हैं कि भैया अगर इसेंट्रिसिटी अवेलेबल होगी तो मोमेंट डेवलप होगा, और मोमेंट किसके बराबर होता है, जो भी लोड पी लग रहा है, इसको पी बोल देता हूं, ठीक है, पी बोल देता हूं इंटू ई। लेकिन मेरे से रिवेट नंबर ऑफ रिवेट्स पूछे गए हैं कितने लगेंगे, तो ये होता है अंडर रूट। इसका एक छोटा सा फॉर्मूला मैं आपको दे रहा हूं, I hope you guys will understand. मैं इसका एक छोटा सा फॉर्मूला आपको दूंगा, वो छोटा सा फॉर्मूला क्या है, 6 times moment upon L into RV into pitch P, ठीक है ना, और ये एन हो जाएगा अंडर रूट करके 6। मोमेंट कितना होगा, पी का वैल्यू 15 टन, इसेंट्रिसिटी का 30 अपॉन एल का वैल्यू 2, रिवेट का वैल्यू 4 टन और पिच का वैल्यू 6। सॉल्व करेंगे बता देंगे। सॉल्व करने पे 6 8 10 12 कितना आ रहा है भाई, मेरा आ रहा है 7.5। इसका मतलब ये है लगभग लगभग 8, ठीक है, क्योंकि आप 7.5 से कम लगा नहीं सकते, ज्यादा लगाओगे तभी सेफ रहोगे। आंसर ए हो गया, ठीक है ना। अनितेश देखो वो अपने में बात कर रहा है, कह रहा है अगर इंग्लिश क्वालिफाई होती है तो मेरे नियर अबाउट 63 बैठेंगे डीएमआरसी में, ठीक है। अनितेश जी आप क्लास के बाद जितनी बात करना चाहें कर सकते हैं, आपके लिए प्लेटफॉर्म भी बना रखा है मैंने टेलीग्राम के ऊपर, कोर सिविल, ठीक है, बात करो बैठ के, ठीक है, आपस में जिसको JE साहब जितने JE हैं यहाँ पे सबको बात करनी, कोर सिविल में बात करो बैठ के, कोई दिक्कत नहीं है। क्लास में अटेंटिव रहना जरूरी है, ठीक है। हाँ चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, सही किया हमने, आंसर बी आ गया भाई, ठीक है भैया, ठीक है। अगला ट्राई कर लेते हैं भाई। अच्छा एक बच्चे का यहाँ पे कह रहा है कि सर ये 2 क्या है, देखिए यहाँ पे एल मैंने लिखा है, इसकी वैल्यू डायरेक्टली मैंने 2 लिख दी है। 2 यहाँ पे देखिए कह रहा है pitch is 6 centimetre and the rivet value is 4 ton, the number of rivets required, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो ये जो एल का वैल्यू है, ठीक है भैया, जॉइंट किसी दो प्लेट के बीच में किया है, ठीक है, कम से कम दो प्लेट तो लगी होंगी, यहाँ पे कई नंबर ऑफ प्लेट नहीं दी हुई है, बाय डिफॉल्ट दो प्लेट तो होंगी। क्या एक ही प्लेट में कभी जॉइंट बना सकते हो? नहीं, दो प्लेट तो चाहिए ना, ये वो है 2, ठीक है।
अगला question, load on connection is not eccentric for, किसके लिए इसेंट्रिक नहीं होता है लोड? उत्तराखंड कंबाइंड AE 2012 engineering services ने 2001 में पूछा। हाँ जी बताइए, बताइए JE साहब, बताना तो पड़ेगा। हाँ, डबल कवर बट ज्वाइंट कह रहे हैं, थ्री कह रहे हैं, सिंगल भी कह रहे हैं कई लोग, नन ऑफ द अबव भी कह रहे हैं। देखिए मैं बना के दिखाता हूं। लैप जॉइंट कुछ ऐसा होता है, ये देखिए, ठीक है, मैंने इसमें रिवेट या बोल्ट की कनेक्शन कर दिया भाई, ठीक है। जब इस पर फोर्स लगाऊंगा प्लेट पे तो ये पी ऐसे लगेगा, पी ऐसे लगेगा, लेकिन दोनों के लाइन ऑफ एक्शन देखिए अलग अलग हैं। बीच में क्या डेवलप हो रहा है, इसेंट्रिसिटी डेवलप हो रही है, सिमेट्रिकल नहीं है, कपल डेवलप हो सकता है। लैप जॉइंट नो, लैप जोड़, समझ रहे हैं आप? चलिए दूसरा ट्राई करते हैं भाई, किसमें और हो सकता है। Single cover butt joint, butt joint मतलब प्लेट को आगे पीछे से जोड़ लिया, ये देखिए ऐसे जोड़ लिया, और इसके ऊपर एक कवर प्लेट लगा ली, सिंगल कवर है ना, एक ही तरफ से कवर लगाया भाई, ठीक है, और ये लगा दिया इसके अंदर बोल्ट का कनेक्शन। इस तरह के जॉइंट को मैं बोलता हूं सिंगल कवर। देखिए रीजन है हमारे पास हर चीज का। और इसके ऊपर मैंने लगा दी क्या, फोर्स लगा दी भैया, ये लो पी, ये लो पी, ठीक है। आप कह रहे हो भैया लाइन ऑफ एक्शन तो एक ही में आ गई, ठीक है भाई, मैंने कहा बहुत बढ़िया लग रहा है, लेकिन ये इस तरह से तो नहीं टूटेगा, लेकिन इस तरह से टूट जाएगा, अनसिमेट्रिकल हो गया, हो गया अनसिमेट्रिकल, इसेंट्रिसिटी आ सकती है। सिंगल कवर भी नहीं है, डबल कवर ट्राई कर लेते हैं, कौन सी दिक्कत है। ये देखिए भैया डबल कवर है तो नीचे से भी प्लेट लगा दी भाई, इसमें भी बोल्ट डाल दिया यहां तक भाई। अब ना ऊपर से टूटेगा ना नीचे से टूटेगा, एकदम मजे वाला हिसाब किताब हो गया, ठीक है ना। बिल्कुल बना के देख लिया करो, जब भी प्रॉब्लम आती है एकदम बना लिया, ड्रॉ कर लिया, ठीक है ना, बस हो गया double cover butt joint, answer हो गया, ठीक है। बिल्कुल खींचो दबाओ जो करना करो, बढ़िया तरीके से काम चलेगा, हाँ ठीक है ना। तो इस तरह से आंसर हम कर सकते हैं और आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, मतलब थ्री आ जाएगा, मतलब डबल कवर बट जॉइंट आ जाएगा, ठीक है। अगला ट्राई कर लेते हैं भाई, अगला ट्राई करते हैं। The gross diameter of the rivet is the diameter of, steel के काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए उत्तराखंड AE ने 2013 में पूछा और SSC JE ने उसको 2017 में पूछा, ठीक है। तो बहुत बच्चे एक सवाल मेरे से और भी करते हैं, ठीक है, कि सर जो आप JE में सवाल करा रहे हैं क्या वो AE के लिए एप्लीकेबल हो सकते हैं? तो दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है? AE में भी होते हैं, JE में भी होते हैं, तो इस बात को मत जाइए, जो मैं कह रहा हूं बस करते जाइए, इसीलिए लाइक दबा के होने चाहिए बिल्कुल, ठीक है ना। चलिए ध्यान देते हैं। The gross diameter of the rivet, देखिए आप जब भी रिवेट लेके आते हैं, ये एक मैं मान लेता हूं रिवेट है जिसको आपको कनेक्शन करने के लिए दो प्लेटों में लगाना है। तो दो प्लेट में लगाने के लिए आप उसमें पहले क्या करेंगे, होल करेंगे। होल करेंगे इस प्लेट में, ऊपर से दिखा रहा हूं और ये साइड से दिखा रहा हूं प्लेट को, ठीक है। तो जब प्लेट में होल करके लगाएंगे तो ये लगा दिया आपने, लगाने के बाद जो डायमीटर हो जाता है रिवेट को लगाने के बाद जो डायमीटर होता है रिवेट का, वही क्या कहलाता है, ग्रॉस डायमीटर। इसलिए जब भी भी, जब भी, भी आपसे पूछा जाता है ग्रॉस डायमीटर, आप क्या करते हैं उसके अंदर कुछ ना कुछ, जब भी देख लीजिए, जब भी कहते हैं जैसे रिवेट का डायमीटर कितना है, आ, कहते हैं आप जैसे कि 14 एम एम है फॉर एग्जाम्पल, तो जब भी 25 एम एम से कम होता है आप उसके अंदर 1.5 एम एम प्लस कर देते हैं। क्यों? ग्रॉस डायमीटर बताने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि आपको वो जो छेद है जिसके अंदर ये रिवेट लगाना है उसका डायमीटर इसके डायमीटर से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। जब तक नहीं बड़ा होगा तब तक क्या बोल्ट अंदर जा सकता है, क्या रिवेट अंदर जा सकता है? नहीं जा सकता। तो ग्रॉस डायमीटर इस थिकनेस को ऐड करने के बाद होता है और वो एक्चुअली में किसके, किसके बराबर होता है, रिवेट मेजर्ड आफ्टर ड्राइविंग, ठीक है, रिवेट मेजर्ड आफ्टर ड्राइविंग, लगाने से पहले रिवेट की, अच्छा बिफोर आफ्टर ड्राइविंग, आफ्टर वाला कौन सा ये है भाई, लगाने के बाद रिवेट की माप, ठीक है ना। चलिए और ट्राई करते हैं थोड़ा सा, और थोड़ा सा ट्राई करते हैं, ठीक है। देखिए सक्सेसफुल होने के लिए ट्राई करना पड़ेगा, जो कोशिश नहीं करता वो यहीं खत्म है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू अनविन्स फॉर्मूला, भैया आपको मैं बता देता हूं, आप एक प्लेट लेके आते हैं, इस फॉर्मूले की बड़ी खास बात है, एक बहुत अच्छी खास बात है, ये पहले मैं बताना चाहूंगा इसके बारे में आपको। देखिए आप प्लेट ले आए, एक स्टील की प्लेट ले आए, आपने कहा मेरे को दो स्टील की जो प्लेट है, एक ये प्लेट है एक ये प्लेट है, दोनों को जोड़ के इसमें जॉइंट बनाना है, और आपने लैप या बट जॉइंट जो बनाना चाहा वो बना लिया। ये क्रॉस सेक्शनल भी हो गया, सामने से देख रहा हूं दोनों प्लेटों को, ठीक है ना। मैंने बोल्ट लगा दिया, लेकिन भैया तय कैसे करोगे कि कितने डायमीटर का बोल्ट लगाना है, कैसे तय करोगे? ये बताता है अनविन्स फॉर्मूला, ठीक है। और अनविन्स फॉर्मूला क्या कहता है कि diameter of the bolt will be equals to 6.05 under root T, बात खत्म। और T is the thickness of plate, जो भी प्लेट आप ले रहे हो उसकी जो भी थिकनेस है, ठीक है ना, उसके हिसाब से क्या रख लो भैया, डायमीटर रख लो। मैं फॉर्मूला दे देता हूं, खुशी खुशी निकाल लेना, लगा देना। क्या कोई फॉर्मूला दिख रहा है ऐसा? नहीं दिख रहा, none of these, answer D, खत्म, ठीक है ना। तो बहुत बच्चों ने आंसर सी किया है, काफी बच्चों ने डी भी किया है, बिल्कुल क्लियर आंसर है डी, ठीक है ना, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो रट्टाफिकेशन से काम नहीं चलता मेरे दोस्तों, हमेशा कंसेप्ट होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ, और ट्राई करते हैं भाई। Shear reinforcement in RCC beam is to provide to resist. भैया एक आरसीसी बीम के अंदर देखें भाई, आ, ओके, अच्छा मैं डायग्राम शायद आपके लिए लाया नहीं हूँ बीम का, ठीक है। तो मैं कहूंगा देखिए एक आरसीसी बीम ये मैं बना देता हूं आपके लिए। ये देखिए एक बीम है मैंने फॉर एग्जांपल, ठीक है ना। इसके अंदर आप शेयर इन्फोर्समेंट देते हैं, ये शेयर इन्फोर्समेंट देते हैं, देते हैं नहीं देते हैं, ठीक है ना, जिसको आप स्टिरप्स भी बोलते हैं, स्टिरप्स ये आप प्रोवाइड करते हैं। किस लिए प्रोवाइड करते हैं? डायगोनल टेंशन में बचाने के लिए, बेंडिंग, कंप्रेसिव, पंचिंग, ये सारी चीजें मैंने बताई हैं आरसीसी के लेक्चर के अंदर, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, कि भैया इसके अंदर जो डायगोनल टेंशन डेवलप होती है वो भी कहां पे, हमेशा क्रिटिकल सेक्शन पे, सपोर्ट्स के यहां पे, यहां पे डायगोनल टेंशन डेवलप हो जाती है, डायगोनल टेंशन, ठीक है। इसलिए आप ध्यान देते होंगे, आपने कई बार देखा होगा कॉलेज के अंदर जब आपसे डिजाइनिंग वगैरह कराते थे सवाल के अंदर, तो कहते थे कि शेयर रिइंफोर्समेंट की स्पेसिंग बीच में थोड़ी ज्यादा भी रख सकते हो, लेकिन यहां पे थोड़ी कम रखना। स्पेसिंग आप जानते हैं अगर बढ़ेगी तो भैया वो रेजिस्ट कम कर पाएगा, और पास पास रिइंफोर्समेंट होगी जब आप चारों भाई साथ साथ होते हैं, बढ़िया काम करते हैं ना, और जो दूर दूर हो जाते हैं तो दिक्कत आनी शुरू हो जाती है, एकता खत्म हो जाती है, ऐसा ही है कुछ, ठीक है ना। तो डायगोनल टेंशन की वजह से हमने क्या दे दिया, स्टिरप दे दिया, शियर शियर फोर्स से बचाएगा हमारा, शियर स्ट्रेस वगैरह कोई आएगा तुरंत कौन काम करेगा, ये काम करेगा शियर रिइंफोर्समेंट, स्टिरप काम करेगा बचाने का, किसमें, डायगोनल टेंशन में, ठीक है। इसका पूरा एक्सप्लेनेशन मैं आपको आरसीसी में समझाता हूं, ठीक है, क्लियर है। चलिए, what is the nominal cover to rebar in reinforcement cement concrete exposed to very severe condition? IS 456 2000 हम जो कि इस्तेमाल करते हैं आरसीसी में, इसके लिए मेरी एक सीरीज चल रही है आप लोगों के लिए, मंडे टू फ्राइडे रोज शाम आठ बजे आप लोगों के लिए, मंडे टू फ्राइडे मैं आपके लिए civil engineering कैप्सूल लेके आता हूं, जिसके अंदर IS 456 को पूरी तरह से डिस्कस कर रहा हूं आप लोगों के साथ, डेली पंद्रह से बीस मिनट बस, और बहुत इफेक्टिव। उसी के अंदर आपको क्वेश्चन भी कराता हूं, जो टर्म समझाया आरसीसी से निकाल के, क्योंकि कोड सब नहीं पढ़ना जानते। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है जब कोड पढ़ने की बात आती है, सब गायब। JE साहब कहते हैं, टेक्निकल जी पता है क्या कहते हैं JE साहब? JE साहब कहते हैं सर कोड मत दिखाइए, कोड देख के बहुत डर लगता है। <laughs> अब नहीं लगेगा। रोज शाम आठ बजे I S four five six two thousand मेरे साथ डेली पंद्रह से बीस मिनट बस, इससे ज्यादा का जरूरत नहीं है, ठीक है। करना है, ध्यान दो, ठीक है। तीन सेट ऑलरेडी हो चुके हैं और करना है आपको। तो वो ये भी कहता है कि अलग अलग कंडीशन में, देखिए मैं सीवियर कंडीशन में आंसर आपको दे देता हूं कैसे। I S four five six में टेबल दे दिया, कहा कि भैया देखो मैं बता रहा हूं, मेरा एक्सपीरियंस है, I S four five six करता, मैं नहीं कह रहा हूं, ठीक है, कि भैया माइल्ड कंडीशन अगर है, और मैंने ये भी समझाया हुआ है पहले सेट के अंदर आपको, जो मैंने I S four five six का पहला सेट किया है ओनली 17 मिनट्स का है, उसमें समझाया माइल्ड किसको कहते हैं, मॉडरेट कंडीशन किसको कहते हैं, अलग अलग कंडीशंस I S code ने स्पेसिफाई की हुई हैं, ठीक है, कि माइल्ड कंडीशन में अगर जो भी कंडीशन है कि भैया अगर एक स्ट्रक्चर है रेन वाटर से बचा हुआ है, वेदरिंग एक्शन से बचा हुआ है, ठीक है, तो भैया वो माइल्ड कंडीशन में अपना बढ़िया सेटल है कॉन्क्रीट का सरफेस, उसमें मिनिमम नॉमिनल कवर आप कितना दोगे, 20 एम एम। अब कई लोगों को यह भी नहीं पता है कि नॉमिनल कवर क्या है, तो ये आरसीसी में मैं इसका पूरा ब्यौरा डिटेल में आपको समझाता हूं डायग्राम के साथ, ठीक है। लेकिन अभी सिंपल शब्दों में ये कहूंगा कि रीइंफोर्समेंट के बाहर कंक्रीट की जितनी मोटी परत आप देते हैं रीइंफोर्समेंट को बचाने के लिए, उसको नॉमिनल कवर कहा जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में कितनी हो गई भाई, वेरी सीवियर कंडीशन में, ये देखो भैया 50 एम एम, ओ हो हो हो, आंसर ए हो गया। देखो क्लियर है ना, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आज काफी नए बच्चे भी मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं, सभी बच्चों को बिल्कुल आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, आप लोग बहुत प्यारे हैं, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। मेहनती लोग जो होते हैं हमेशा प्यारे लगते हैं यार। अभी देखिए ये SSC JE 2016 का सवाल, और अभी डीएमआरसी में भी देखा गया है। अभी जो पेपर आपने दो दिन पहले JE का DMRC JE का दिया है, उसमें भी यही सवाल आया था, ठीक है, कि भैया the total length of cranked bar through a distance d at 45 degree in case of beam of effective length L and depth D is, बताइए, प्रभावी लंबाई L और गहराई D की बीम के मामले में 45 डिग्री पर एक दूरी D से क्रैंकित छड़ की कुल लंबाई कितनी है? क्यों मजा आया क्या हिंदी में? <laughs> बताइए, ठीक है। और ये मैं आपको बताता हूं, एक स्टूडेंट है हमारी पल्लवी, वो टेलीग्राम पे उसने मेरे से रिक्वेस्ट की थी कि सर हिंदी में भी कोशिश करके कुछ कराइए, मैं मुझे इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है। तो स्पेशली आज का जो सेशन है और आने वाले सेशन जो कि हिंदी में भी रहेंगे, सिर्फ मैंने उसकी रिक्वेस्ट पे हिंदी का अरेंजमेंट किया है, सिर्फ पल्लवी की रिक्वेस्ट, ठीक है। तो जैसे पल्लवी ने अपनी बात को बताया कि सर मुझे इस चीज़ से प्रॉब्लम आती है, ऐसे ऐसे चीज़ें थोड़ी सी हो जाएं तो थोड़ा अच्छा रहेगा और मैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के साथ चीज़ों को कर पाऊंगी, तो आप लोग भी मुझे बता सकते हैं कोर सिविल पर, टेलीग्राम पे कोर सिविल पे आप लोग मुझे बता सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, और एक बहुत अच्छा काम करा करें सभी लोग, ठीक है। जब भी वीडियो को कोई बाद में भी देखता है ना, तो सबसे अच्छा काम करा करें, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि सर ये सेशन मेरे लिए बहुत अच्छा था, इफेक्टिव था, थोड़ा सा अगर ये चीज़ और अच्छी हो जाए तो मैं और अच्छा कर सकता हूँ, ठीक है। तो बताया ज़रूर करो, ठीक हो गया।
ठीक है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? इसका आंसर है सी। ठीक है, ये स्टैंडर्ड वैल्यू है L plus two into point four two into D. ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए कोई बात नहीं, जिसका गलत भी हो रहा है वो सही कर सकता है। The nominal shear stress tau V, nominal shear stress tau V in the reinforcement concrete beam is given by, ठीक है, देखिए एक बात तो मैं जानता हूं कि जो स्ट्रेस होता है वो क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया होता है। किसी भी बीम का एरिया क्या होगा, बी इंटू डी होगा। सही बात है। फोर्स उस पर कितनी लग रही होती है, मैं किससे रिप्रेजेंट करता था, वीयू से रिप्रेजेंट करता था, वीयू बाय बीडी हो जाएगा। सिंपल है भैया, कोई है क्या यहाँ पे? अरे ये रहा भैया, बी ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है ना। तो भैया टाउ इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, वीयू बाय बीडी हो जाएगा। सिंपल। सोम में सबसे पहली चीज आप यही पढ़ते हैं, civil engineering का स्टूडेंट सबसे पहले यही पढ़ता है, ठीक है ना। तो बिल्कुल लाइक होना चाहिए दबा के एकदम। और ये भी कौन बोलता है, I S four five six two thousand बोलता है, मैं नहीं बोलता, I S four five six two thousand बोलता है। इसीलिए वो सीरीज आपके लिए शुरू करी है। और I S four five six को पूरी तरह से समझाने के बाद फिर I S eight hundred भी पढ़ना है हम लोगों को, क्योंकि देखिए पेपर के अंदर अच्छा वही कर रहा है। देखिए पेपर भरते सब है, टेक्निकली ध्यान दे रहे हैं, लाखों लोग पेपर भरते हैं, लेकिन सिलेक्शन चुटकी भर लोगों का। क्यों पता है? क्योंकि सबसे पहले दो चीजों को फॉलो करते हैं, एक जो उनको बताया जाता है उसको रेगुलर बेस पे करते हैं, दूसरा हट के चीजों को पढ़ने में भी ध्यान देते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन जो बदला एग्जाम के अंदर वो कौन करेगा, वो आप ही को करना है। ठीक है, नंबर जो सब पढ़ के जा रहे हैं वो तो आपको पढ़ के जाना ही है, लेकिन जो लोग नहीं पढ़ के जा रहे हैं वो भी पढ़ के जाना है, समझ रहे हैं। लेकिन इतने बड़े सिलेबस के अंदर से क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें ये भी चूज करना है, तो वो चूज करने की जिम्मेदारी आप मेरे ऊपर छोड़ दो, आपको बताते जाऊंगा, पढ़ते चले जाओ। डीएमआरसी के अंदर बोला था नब्बे परसेंट अपना बताया वो पेपर आएगा, आया। UPPCL का पेपर आ रहा है, अब देखना साबित का, का, का साबित तो क्या ही करना है, लेकिन क्या कहते हैं पेपर देने के बाद पता चल जाएगा कि भाई हम करा रहे हैं, कुछ काम आ रहा है नहीं आ रहा है। ठीक है, चलिए ट्राई करते हैं भाई, थोड़ा सा और ट्राई करते हैं। हाँ भैया, हाँ, the spacing between two successive stirrups, stirrups है ये, स्टिरप्स अभी बताया था स्टिरप्स क्या है, रेनफोर्समेंट देते हैं आप, शियर रेनफोर्समेंट होती है। In reinforced cement concrete shall not be less than, कि भैया अगर एक बीम ले ले रहे हो तो इस बीम के अंदर जो आप ये स्टिरप देते हैं ना, इनके बीच का स्पेसिंग किससे कम नहीं हो सकता। सौ एम एम, एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, एक सौ पचहत्तर, किससे? UP triple S C JE दो हजार पंद्रह, बताइए। ठीक है, सभी बच्चे लाइक जरूर करेंगे भाई। हम्म, अब देखिए कितांत जी का यहाँ पे कहना है कि सर नॉमिनल कवर और क्लियर कवर के बीच में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है ना। देखिए डिफरेंस मैं बताऊंगा, ठीक है, लेकिन I S 456 1978 के हिसाब से दोनों अलग अलग होते हैं, 2000 के हिसाब से दोनों सेम है। देखते हैं समय के अनुसार देखते हैं, ठीक है। आरसीसी के लेक्चर की थोड़ा सा लुत्फ उठा लो भाई, तुम्हारे लिए बना रखा है, सबसे पहले दो लेक्चर के अंदर यही समझाया है, आरसीसी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है ना। अगर अगर आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं तो इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट वहां पे लगा रखी है आपके लिए, ठीक है ना। सर्वेइंग की प्लेलिस्ट लगी हुई है, और जब आप उनकी प्लेलिस्ट खोलेंगे तो बाकियों की प्लेलिस्ट भी दिखेगी। प्लेलिस्ट का सेक्शन होता है चैनल के अंदर, ठीक है। और जिसको नहीं देखना आता है कोई बात नहीं, मैं अभी लास्ट में सेशन के दिखा दूंगा प्लेलिस्ट तक कैसे पहुंचा जाता है, ठीक है। बहुत बढ़िया आंसर बी ए बी सी तीन आया भैया, मैं आपको बता देता हूं ए। <laughs> ए आंसर भैया 100 एम एम से कम नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत में 100 एम एम से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ बहुत बढ़िया, ये देखो आपके लिए लाए हैं, ये होता है स्टिरअप, दिखा देते हैं भाई, ये देखिए भैया, ये आहा देख रहे हैं, ये ये खांचा दिख रहा है, ये जो लाल रंग की है ये मेन रीइंफोर्समेंट हो गई, ये आपकी क्या हो गई, स्टिरअप्स हो गए, बीम बनते हुए तो देखा ही होगा, ठीक है। ये इसको मैंने बाहर निकाल लिया अलग से, ये देखिए ये स्टिरअप हो गया, ठीक है ना। ये देखिए मेन रीइंफोर्समेंट दिखा रखी है उस पर, सामने से ऐसे ये दिख रहे हैं लगे हुए, ठीक है। आई होप सबको क्लियर होगा। हाँ बहुत बढ़िया सचिन निर्वाण साहब, बहुत बढ़िया, शानदार कर रहे हैं आप, ठीक है। लेकिन सभी बच्चे कोशिश करें लाइव रहा करें भाई, 7 बजे का टाइम आपके लिए ही फिक्स रखा है, अपने लिए नहीं फिक्स रखा है, तुम्हारे लिए रखा है भाई, वरना मैं तो किसी भी टाइम आऊंगा पढ़ा के चले जाऊंगा, ठीक है ना। सैटरडे को JE जा रहा होगा अपना, सैटरडे बना रहा होगा, सैटरडे नाइट पार्टी नाइट, हम भी तो बना सकते हैं भाई, क्यों? <laughs> लेकिन किसके लिए, तुम्हारे लिए खड़े हैं यहाँ। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है भैया। ये देखिए विच फिनिश्ड RRB JE का 2019 का ही सवाल है, which finished cover with a new protective layer over the whole surface area of the wall constructed by brick और ब्लॉक ब्रिक मैसनरी। अच्छा ब्लॉक मैसनरी मतलब स्टोन का कह रहा है, स्टोन का कह रहा है, अरे भैया स्टोन कह रहा है ये, ब्लॉक का मतलब स्टोन मैसनरी, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, पॉइंटिंग कहा जाता है, प्लास्टरिंग कहा जाता है, ग्राउटिंग कहा जाता है, फॉल सीलिंग कहा जाता है, क्या कहा जाता है बताइए। हाँ बताइए बताइए।
अब देखिए एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है सरोज विश्वास ने, ठीक है, मैं उस सवाल पे आ जाता हूं, ठीक है। चलिए पहले इसको, चलिए ठीक है बता देता हूं। देखिए ये कह रहे हैं कि भैया ये जो जंक्शन है इसको ऊपर क्यों रखा जा रहा है बीम के अंदर। एक चीज बताइए, बीम के ऊपर लोडिंग कैसी आती है? ट्रांसफर्स। तो भैया ये मुड़ती कैसे? ऐसे मुड़ती है। अगर मैं जोड़ को ही नीचे रख दूंगा, नीचे खुलने का डर नहीं है क्या? ऊपर रखा, डर कम है भाई, समझ रहे हैं। चलिए कोई दिक्कत नहीं, अगले पे आ जाते हैं भाई। बताइए आंसर। प्लास्टरिंग भी बहुत बच्चे आंसर कर रहे हैं, ग्राउटिंग भी कर रहे हैं। देखिए मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूं, ठीक है, आंसर बी ही है। ये देखिए, ये देख पा रहे हैं, प्लास्टरिंग कर रहे हैं, एक सरफेस के ऊपर क्या कर रहे हैं, सीमेंट की लेयर लगा रहे हैं, प्रोटेक्टिव लेयर, ताकि बढ़िया से पेंट वेंट भी कर पाए। प्लास्टरिंग बाकियों के भी दिखाता हूं, आंसर प्लास्टरिंग हो गया, ठीक है। ये देखिए सबसे पहले पॉइंटिंग वर्क, ठीक है, ईंटों के बीच में आप लगा रहे हैं ये पॉइंटिंग वर्क, ठीक है ना। अगला देखिए भैया, ये देखिए ग्राउटिंग वर्क, कहीं पे अगर कंक्रीट निकला हुआ तो भर रहे हैं मशीन की मदद से, चाहे बिल्कुल अपने हाथ मैनुअली भरो, लेकिन भरना पड़ेगा, कंक्रीट के स्ट्रक्चर को बढ़िया रखना है तो। अगला फॉल सीलिंग, ये देखिए छत के ऊपर एक डिजाइनदार बिल्कुल सीलिंग लगा देना, फॉल सीलिंग। असलियत में ये छत नहीं है, ये सिर्फ डिजाइन के लिए जो अंदर से लगाते हो छत, फॉल सीलिंग, ठीक है, बहुत बढ़िया। बिल्कुल ट्रोवल था वो, ट्रोवल था, बहुत बढ़िया। हाँ भैया थर्टी एम एल चल रहा है, क्यों ना टेक्निकल जी देख रहे हैं, JE साहब का थर्टी एम एल चल रहा है, बहुत बढ़िया। बिल्कुल कहीं पे जहां पे कैविटी फॉर्म हो जाती है वहां पे ग्राउटिंग, मतलब सीमेंट की, ए, सीमेंट के पेस्ट को वहां पे भर देना इज कॉल्ड ग्राउटिंग, कैविटी में भरना, ठीक है ना। हाँ चलिए अगला देख लें भैया। हाँ भैया DMRC JE 2017 का सवाल Haryana SS sorry Himachal Pradesh SSC JE 2015 का में भी पूछा गया था, मतलब 15 में भी पूछा गया, फिर 17 में पूछा गया। The exterior angle between outer faces of the wall is known as turn, junction, quoin या ऑल ऑफ द अबव। ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपके आंसर का जरूर वेट करूंगा। हाँ प्रमोद सिंह जी कह रहे हैं गंटिंग क्या होता है भाई? गन की मदद से कॉन्क्रीटिंग करना इज गंटिंग, समझ रहे हो? गन ली, cut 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 cut, बिल्कुल चिपका दिया, ठीक है। वरना तुम क्या लेते हो, चप प्लेन करते हो, बड़ाई करता है, देखता है, लेकिन अभी क्या है, अभी टेक्नोलॉजी आ गई, गन ले ली, ठक बिल्कुल चिपका दिया, ठीक है ना। आंसर देखिए सी और डी दो आंसर आ रहा है, ठीक है, जंक्शन भी आ रहा है और डी भी आ रहा है। बिल्कुल देखिए आंसर क्या आया भैया, क्वेन है। मैंने हमेशा बोला कि मान लो ये एक दीवार है, इस दीवार पे ये ईंटें लगी होंगी, ऐसे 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 ईंटें लगी होंगी, नहीं लगी होंगी, ठीक है। इसके अंदर की तरफ भी कोई लेयर होगी, होगी। देखिए मैं आपको दिखाता हूं, आ, थोड़ा सा इंटरनेट का थोड़ा सा आज इस्तेमाल करें बढ़िया। आ, गूगल कहाँ है भैया? गूगल बाबा ये रहे। हाँ वॉल दिखाते हैं आपको, वॉल इन थ्री डी। ये लो भाई, देखते हैं गूगल साहब क्या कहते हैं। यहाँ पे लिखना पड़ेगा भैया B R I C K brick wall in three D. ये देखिए, अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा एनालाइज कर पाए, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। आ, बहुत बढ़िया सी कोई एक लेयर ले लें तुम्हारे लिए। ये देखिए, ये देखिए, अगर आप देखें यहां पे एक बहुत अच्छी चीज दिखाई दे रही है। इसके सरफेस पे सिर्फ कौन सी ईंट दिख रही है? ये वाली, लेकिन अंदर तो ये वाली ईंट भी है, ये वाली ईंट भी है, दिख रही है क्या? लेकिन सिर्फ जो सरफेस पे ईंटें दिखती हैं उन ईंटों को क्विन ब्रिक कहा जाता है। कौन सी कहा जाता है? क्विन ब्रिक कहा जाता है। उनको कौन सी ब्रिक कहा जाता है? क्विन ब्रिक। और जो एंगल वो बनाती हैं वो क्विन एंगल हो गया। वो कितना होता है जनरली देख के ईंटा भैया कितना बनाती है? 90 डिग्री। बात खत्म, ले, ठीक है ना। The exterior angle between the outer faces of the wall is known as quoin. I hope सबको क्लियर होगा, ठीक है ना। तो देखिए, समय आपको देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं civil engineering करना, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको क्रीम बना दूं, अगर आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, अगर आप चाहते हैं कि जीवन में लोग आपको JE साहब के नाम से बुलाएं, तो भाई साहब थोड़ा मेहनत तो करना पड़ेगा। सिर्फ मेरे मेहनत करने से काम नहीं चलता है, आपको मेरे साथ करना पड़ेगा, सही है ना। हाँ, संदीप जी का कहना है कि W B West Bengal PSC JE 2016 में भी पूछा गया था, देख लीजिए आप, ठीक है ना। अब देखिए मैं लिख देता हूं, वेस्ट बंगाल पीएससी 2016 में भी पूछा गया। ले अब भैया 15 फिर 16 फिर 17, रिपीटेशन देखिए क्वेश्चन का, ठीक है ना। ये देखिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं भाई। हाँ भैया, a layer provided to prevent, है a layer provided to prevent of unwanted moisture inside the building either by seepage or by leakage is known as damp proof course, sunshade, lintel, roof, क्या बोलते हैं? ठीक है, सील रोधी रद्द, सनशेड, लिंटल, छत, क्या बोलते हैं? हाँ बिल्कुल, ये क्लास रोजाना होती है, 7 बजे से डेली क्लास होती है civil engineering की, ठीक है ना। हाँ कह रहे सर इंटीरियर एंगल भी होता है। देखिए इंटीरियर, इंटीरियर का मतलब नहीं है ना, ये सब क्वेश्चन बनाने का तरीका था बस एक ही, ये क्वेश्चन बनाने का तरीका था क्वीन वाला, इससे कोई खास मतलब नहीं था। लाइक ज्यादा से ज्यादा करना है आप लोगों को, लाइक ज्यादा से ज्यादा करना है, ठीक है। अब देखिए एक चीज और, इसका आंसर देखिए सबने दिया है डैम प्रूफ कोर्स, और मैं आपको दिखा भी देता हूं कैसा होता है, बहुत लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है, ठीक है ना। ये देखिए डैम प्रूफ कोर्स, ये देखिए आप क्या करते हैं, मैं थोड़ा जूम करके भी दिखा देता हूं। ये देखिए इसका थोड़ा सा बहुत बढ़िया पिक्चर की क्वालिटी बहुत बढ़िया नहीं है, इसलिए थोड़ा सा पिक्सल फट रहे होंगे। आप ईंट के लेयर के ऊपर आप देख पा रहे होंगे कि भैया मैंने क्या करा है, एक कंक्रीट की पीसी प्लेन सीमेंट कंक्रीट की लेयर बिछा दी, ताकि ईंट में अगर पानी आ गया, ईंट ने सोख भी लिया तो पानी ऊपर ना आ पाए, कंक्रीट की वो लेयर उसको ऊपर नहीं आने देगी, इसको डैम प्रूफिंग कहा जाता है, ठीक है। और भी दिखा देते हैं, देखो भाई ये देखिए, ये क्या है, सनशेड, आपने खिड़की के बाहर सनशेड दे रखा है धूप से बचने के लिए। ये देखिए लिंटल दे रखा है, लिंटल दे रखा है, ये क्या दे रखा है, सनशेड दे रखा है। ये देखिए ये रूफ हो गया, छत, ठीक है। लिंटल एक बीम होती है जो कि दरवाजे खिड़की पे दी जाती है ताकि ऊपर की दीवार नीचे ना आ जाए, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग। चलिए अगला ट्राई करते हैं भाई, थोड़ा सा और ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। तो जो पॉसिबल मैं आपको करा सकता हूं, जो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होगा आपके एग्जाम के लिए, लेकिन आपकी प्रेजेंस के बिना नहीं हो सकता, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर करने से पहले मैं चाहूंगा सभी लोग एक काम मेरी तरफ से करेंगे, ठीक है। मैं आपको 30 सेकंड का टाइमर दे रहा हूं, उतनी देर में मैं भी पानी पीऊंगा, ठीक है। गला भाई सूख गया, इतनी देर से बोल रहा हूं, ठीक है। तो आप सभी लोग फेसबुक पे, टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, जो भी आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उसके ऊपर आप इसको शेयर करेंगे, ठीक है। चलिए 25 सेकंड का टाइम बस, बहुत है 25 सेकंड, ये लीजिए, सभी लोग शेयर करेंगे। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चंस में, ठीक है। और सभी लोग लाइक जरूर करें, तब तक शेयर करेंगे सभी लोग, बहुत बढ़िया। क्लास डेली, देखिए टाइम भी लिखा हुआ है, क्लास डेली टाइम 7 PM, और इसका पीडीएफ भी आपको मिलता है, ऑलरेडी अटैच हो चुका होगा या फिर वरना एक आध घंटे के अंदर अटैच हो जाएगा भी। हाँ देखिए समय पूरा हो चुका है, आई होप सबने शेयर किया होगा, ठीक है। आई बिलीव भाई JE को अगर बोल दिया जाता है ना, JE मानता है, एक बात तो है भाई, ठीक है ना। और इसमें मैंने आपको बताया भी था शुरुआत के रिजल्ट में कि यूपी और बिहार के बच्चे जो हैं ज्यादातर, अगर उनको मैं बोलता हूं कि कि यार ऐसा करना है तो मानते हैं यार, करते हैं। एक चीज मैंने बहुत अच्छी देखी है उनके अंदर, बहुत खास बात देखी है यूपी बिहार के बच्चे के अंदर, ठीक है ना। लेकिन अदर स्टेट्स को भी अब थोड़ा सा आगे बढ़ना होगा। बहुत बढ़िया, चलिए ट्राई करते हैं भाई अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the portion of the structure below the ground level are called as, ठीक है, क्या बोला जाता है उसे। अब देखिए कुछ बच्चे हैं अभी थोड़ी देर में बस शेयर करने के लिए बोला, इतने में गायब हो गए। देखिए इंटरेस्ट देखिए पढ़ने का। अभी मैं बोल रहा था कि बच्चा ये बच्चा नहीं करता है, देखिए गायब हो गया तुरंत, ठीक है ना। पचास बच्चा एकदम से गायब हो गया, इसका मतलब क्या है, समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं, ठीक है ना। ये अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारना है। चलिए कोई बात नहीं। The portion the structure below the ground level, चलिए दिखा देते हैं भाई, इतना तो आप जानते होंगे सब स्ट्रक्चर, ठीक है ना। सब स्ट्रक्चर दिखा देते हैं, फोटो वोटो की मदद से दिखाते हैं, तुम्हें टेंशन मत लो तुम। ये देखो, ठीक है ना, ये देखो, टेंशन वेंशन मत लिया करो जब तक हमें, ठीक है। ये देखो भैया, ये तुम्हारा प्लिंथ लेवल है, जिस लेवल पे तुम फ्लोर बनाते हो, प्लिंथ लेवल। प्लिंथ लेवल के नीचे का जो स्ट्रक्चर होता है उसको सब स्ट्रक्चर कहा जाता है, उसके ऊपर का जो पार्ट होता है उसे सुपर स्ट्रक्चर कहा जाता है। जैसे वॉल हो गई आपका, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, ये सब सुपर स्ट्रक्चर में। फाउंडेशन कहाँ आता है? सब स्ट्रक्चर में आता है। क्लियर है सबको? ठीक है। सबमर्ज स्ट्रक्चर जो है पानी में डूबा हुआ स्ट्रक्चर, वो सब सबमर्ज। सस्टेनेबल स्ट्रक्चर वो होता है, ठीक है। आजकल हम कहते हैं ना कि सस्टेनेबल कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। सस्टेनेबल मतलब जैसे पानी का इस्तेमाल किया, पानी का इस्तेमाल करने के बाद वो सीवेज बन जाता है, सीवेज बनने के बाद अब आपको क्या करना है, उसको क्लियर करके साफ करके फिर घर में वापस भेजना है, ठीक है ना। तो ये सस्टेनेबल एनवायरनमेंट होता है कि भैया उसी पानी का रीयूज कर रहे हैं, ठीक है, रिसोर्सेज का ओवर यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ग्रीन एनवायरनमेंट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, पॉल्यूशन कम से कम कर रहे हैं, इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहा जाता है। जैसे आजकल हाईवे बनाए जाते हैं तो रोड के साइड में एक पेड़ लगाए जाते हैं, रोड में से पेड़ कम से कम काटे जाते हैं, ठीक है, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहलाता है, ठीक है। चलिए और ट्राई करते हैं भाई। हाँ भैया बहुत तगड़ा सवाल लाए हैं। Mangalore tiles belong to the category of concrete tile, slate tile, burnt clay tile, mosaic tiles. बताओ भाई, देखें भाई। कह रहे हैं दो दो हज़ार पी एस सी दो हज़ार क्रैक किया था, ज्वाइनिंग नहीं मिला, केस चल रहा है हाई कोर्ट में। डब्ल्यू पी एस सी दो हज़ार सत्रह में क्रैक किया था, फर्स्ट चॉइस इरिगेशन था, इरिगेशन में वैकेंसी नहीं निकाला निकला इस बार। चलिए कोई बात नहीं संदीप जी, आप अच्छा कर सकते हैं, आप बहुत प्यारे स्टूडेंट हैं, बहुत रेगुलर स्टूडेंट हैं, ठीक है, और आप अच्छा करेंगे, आई बिलीव इन यू, ठीक है। वो देखिए एक बच्चे के जज्बे के अंदर, उसके कमेंट्स के अंदर, उसके शब्दों के अंदर ये बात नजर आ जाती है कि वो कितना हद तक डेडिकेटेड है, और वो डेडिकेशन आपके अंदर दिखाई देता है।
बस कोशिश नहीं छोड़नी अपनी। टू थ्री फोर सब आंसर आ रहा है। अरे यार मैंगलोर टाइल्स जो होती हैं, देखिए आप क्वेश्चन थोड़ा सा हटके था, ठीक है। बर्न क्ले टाइल दिखाते हैं कैसी दिखती है, टेंशन वेंशन मत लिया करो तुम। ये देखो बर्न क्ले टाइल दिख रही है, एकदम जोरदार जबरदस्त जिंदाबाद है। <laughs> अच्छा और भी टाइल दिखाते हैं, टेंशन मत लिया करो तुम, ठीक है। ये देखा होगा तुमने, छत वत पे लगी होती है, हैं? देखो और दिखाते हैं तुम्हें। ये देखो भाई, ये तुम्हारी कंक्रीट वाली टाइल हो गई, कंक्रीट टाइल्स। दूसरी दिखा देते हैं तुम्हें भैया, ये देखो तुम्हारी स्लेट वाली टाइल, डैम प्रूफिंग के काम आती है। ये देखो चमकदार एकदम बढ़िया वाली जो टाइल होती है, मोसाइक टाइल्स, आजकल बाथरूम वाथरूम बहुत इस्तेमाल कर रहे हो तुम, हम देख रहे हैं। क्लियर है ना? हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है। तो RRB JE में सीबीटी टू में 2019 में पूछा गया था। हाँ बहुत बढ़िया। तो यही है कि आप थोड़ा सा देखिए मेहनत करनी पड़ी। आप देखिए मैं कितनी मुश्किल से आपके लिए फोटोज इकट्ठी करता हूँ, उसको डिस्प्ले कराने के हर एक चीज़ को टाइप करता हूँ, इंग्लिश में हिंदी में, हर चीज़ को करना पड़ता है। फिर उसको डिस्प्ले कराने के लिए, ठीक है, दो दो घंटे बोलना पड़ता है, उसको समझाना पड़ता है एक चीज़ को। आप कहते हैं सर आप अच्छा पढ़ा रहे हैं, कुछ बच्चे कहते हैं कि आज अच्छा भी नहीं पढ़ाते, कुछ लोग अनलाइक भी करते हैं, जैसे छः अनलाइक भी दिख रहे हैं, चार सौ बारह लाइक भी दिख रहे हैं, ठीक है। तो जिनको नहीं भी पसंद आ रहा है तो मैं ये ज़रूर चाहता हूँ कि आप लोग मुझे बता, ये ज़रूर बताएं कि सर, जैसे मैं आपसे पूछता हूँ, जैसे आप सब बच्चे करेंगे इसमें, ठीक है, जैसे मैं आपसे चाहता हूँ कि सभी बच्चे, जितने बच्चे यहाँ पे देख रहे हैं, सब लोग दस में से कुछ नंबर दें मुझे, दो, जीरो, चार, पाँच, जो आपको अच्छा लगता है वो नंबर दें कि सर आप इस नंबर के लायक हो, ठीक है, दो नंबर के लायक हो, बस तीन ही नंबर के लायक हो, इससे बढ़िया कुछ बढ़िया करो तब देंगे चार नंबर। देखें भाई जे साहब क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि देखिए मैं अपने अंदर बदलाव, अपनी जो आपको मैं पढ़ा पा रहा हूँ, जो भी कोशिश आपके लिए कर पा रहा हूँ, उसको इंप्रूव तभी कर पाऊंगा जब आप मेरे को बताएंगे। <clears throat> अच्छा, ज़्यादातर JE ने नौ और दस दिया है, मतलब मेजर ने तो दस ही दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का इस बिलीफ के लिए, ठीक है। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बस मेरी एक ही रिक्वेस्ट है आप लोगों से, ठीक है, कि आप इसको शेयर ज़रूर करा करें फेसबुक पे जब भी सेशन होता है ना, ठीक है ना, अगले दिन के सेशन का पहले से ही आप देखेंगे मंडे को जो सेशन अपने दो दो सेशन मैंने आपके लिए रखे हैं, I scored four five six two thousand वाला और एक आपके लिए UPPCL का पच्चीस तारीख को पेपर है, ठीक है, तो मोस्ट Expected क्वेश्चन वाला, ठीक है ना। तो जो भी मोस्ट Expected क्वेश्चन हो सकते हैं मैं आपके लिए कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा आपको कराऊं, पढ़ाऊं, ठीक है, और आपको एक अच्छा और सक्सेसफुल इंसान बनाऊं, ठीक है, अपने पिता और अपना सपना पूरा करूं, ठीक है। देखते हैं भाई, कोशिश करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Calculate the quantity of bleaching powder required per day एक दिन के अंदर कितना ब्लीचिंग पाउडर चाहिए होगा for disinfecting 2 million litre per day? Oh my goodness, हो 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 हो, and the bleaching powder contains 40% available chlorine. हो हो, देखो भैया कह रहा है कि ऐसा है मामला, calculate the bleaching powder required per day for disinfecting 2 million litres, मतलब 2 into ten to the power 5 litres per day, ठीक है। और taking a dosage of chlorine as 1 ppm, ठीक है। डोज कितना ले रहा है? डोज कह रहा है कि 1 ppm ले रहा हूं, मतलब 1 mg पर लीटर ले रहा है भाई। ppm का मतलब 1 mg पर लीटर। तो टोटल डोज कितना चाहिए? टोटल डोज जो इसको चाहिए भैया, 1 लीटर के लिए 1 mg चाहिए, तो इतने लीटर के लिए कितना चाहिए होगा भाई? 1 mg multi per litre multiply by 2 into ten to the power 5 litre per day. इसका मतलब ये है कि 2 into ten to the power 5 milligrams per day चाहिए भाई इसको ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है ना। और भैया मतलब एक दिन में कितना चाहिए? 2 into ten to the power 5 milligrams. इसका मतलब ये है कि लगभग लगभग 2 किलो चाहिए। कितना चाहिए? 2 किलो। अगर 2 किलो चाहिए, ओ हो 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 हो, एफिशिएंसी कितना है सर? 40%। ठीक है भाई, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा करते, जगह थोड़ी कम बची है, ठीक है ना। तो रिक्वायरमेंट जो आपकी आ जाएगी भैया, आपके पास तो 2 केजी है, लेकिन एफिशिएंसी सिर्फ कितनी है क्वेश्चन में दी गई 40%, मतलब आपको इसको 0.4 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना चाहिए एक्चुअली में? 5 केजी। आंसर कितना आ गया? 5 केजी, खत्म, ठीक है ना। चलिए, कह रहे हैं इस टाइप का क्वेश्चन था डीएमआरसी में, बट नहीं हुआ मेरा, love I love my India कह रहे हैं। अब हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का हमें ना, तुम टेंशन ले लेते हो फिर वहीं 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 JE साहब गड़बड़ा जाता है मामला, टेंशन नहीं लेने का अपन है ना। आई होप सबको क्लियर होगा। हाँ बहुत बढ़िया रिजू, बहुत शानदार, ठीक है। तो आंसर मैं आपको दिखा देता हूं भैया, ऑप्शन भी दिख रहा होगा सी, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए और ट्राई कर लेते हैं भाई। The path taken by the continuous discharge of gaseous effluent emitted from chimney. हो हो, चिमनी भी दिखा देते हैं भाई। भैया चिमनी है, ईंटे की भट्टी देखिए क्या, ये इसमें से निकलता है क्या धुआं, इसको क्या बोला जाता है? एफ्लुएंट बोला जाता है, गैसियस एफ्लुएंट, ठीक है ना, जो इसमें से धुआं निकल रहा है, ठीक है। कहें भैया कि द चिमनी को क्या कहा जाता है? लैप्स रेट कहा जाता है, इन्वर्जन कहा जाता है, प्लूम कहा जाता है, कुछ नहीं कहा जाता, बताइए।
बताइए बताइए। हाँ जय साहब बताना तो पड़ेगा, बिना बताए काम चलता है क्या? <laughs> भैया इसको प्लूम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्लूम। दिखा देते हैं यार, तुम्हें टेंशन नहीं लेने का। ये देखो, ये देखो यार, ये देखो, तुम्हारे लिए फोटो वोटो पूरा मामला सेट करके लाए हैं, देखो, ठीक है ना। ये है प्लूम, ई को प्लूम कहा जाता है। अब कुछ बच्चे कहेंगे लैप्स रेट क्या होता है? जिस रेट के साथ जो इसके अंदर से क्या निकल रहा है, आपका गैसियस एफ्लुएंट निकल रहा है, जिस रेट के साथ हवा में ऊपर जाके ठंडा होता है उसको लैप्स रेट कहा जाता है। और कभी कभार क्या होता है, ये इन्वायरमेंट से बाहर नहीं निकल पाता है, ठीक है, ये अंदर ही ट्रैप हो जाता है, खासकर ये सर्दियों में होता है। उसका पूरा कॉन्सेप्ट है, ये मैं आपको इन्वायरमेंट में समझाऊंगा, एयर पोल्यूशन में। उसको इन्वर्जन इफेक्ट कहा जाता है, जो कि बहुत घातक होता है, हमारे लिए नुकसानदायक होता है, हार्मफुल होता है, ठीक है ना। तो इसलिए आंसर यहाँ पे क्या है, प्लूम है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए अगला ट्राई करते हैं। इन्वायरमेंटल engineering पढ़ना पड़ेगा, देखो हर चीज यूं चुटकी में नहीं होता है, पहले समझना पड़ता है, इसलिए पढ़ना भी जरूरी है, क्वेश्चन लगाना भी जरूरी है। हाँ ठीक है, तो सभी लोगों को बता देता हूं, अपना रिवीजन बैच चल रहा है, उसके अंदर इन्वायरमेंट जल्द शुरू करने वाला हूं मैं, समझ गए ना। बस जरूरत होगा तो आप लोग ले लेंगे अपने लिए, ठीक है। The asbestos cement sewers are, भाई जो सीवर हैं जिसमें से सीवेज जाता है, अगर वो एस्बेस्टॉस सीमेंट के बने हैं, ठीक है। एस्बेस्टॉस सीमेंट की एक खास बात बता देता हूं, ये टेम्परेचर रेजिस्टेंट होते हैं, बहुत हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंट, टेम्परेचर से बहुत बचा देते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है इज लाइट वेट, होते हैं, बिल्कुल होते हैं, बाहर में हल्के होते हैं, not structurally strong, strong strength बहुत ज्यादा नहीं होती है, ठीक है, मतलब ये भी सही बात है। अब दो सही बात है तो ऑल ऑफ दीज तो वैसे ही हो गया। ससेप्टेबल तो कोरोजन बाय सल्फ्यूरिक एसिड, हाँ कंक्रीट जो है एक हाइड्रोजन सल्फाइड और एक सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, इन दोनों से बड़ा परेशान है, ठीक है ना, इनसे खराब हो जाता है, ठीक है। तो भैया answer all of the above, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार आंसर किया आप लोगों ने, ठीक है भाई, मजेदार, आप लोगों के साथ बहुत अच्छी जर्नी रहती है, इसी तरह से जबरदस्त तरीके से लाइक करते रहिए, ठीक है। और अब मंडे को मिलते हैं, ठीक है, मंडे टू सैटरडे आपके लिए क्लास करता हूं मैं रेगुलर बेस पे, आपके लिए रिवीजन बैच भी चला रखा है, मोस्ट Expected क्वेश्चन बैच भी चला रखा है, मैं दिखा देता हूं भाई, ठीक है। ये देखिए, आप अगर store dot adda247 dot com पर जाएं, यहाँ पे सिर्फ क्या टाइप करना है, सिविल टाइप करना है, जिसको रिक्वायरमेंट है वो अपना ले सकता है, ठीक है ना। इसकी कॉस्ट बहुत नॉमिनल है। UPPCL JE की भी आपके लिए टेस्ट सीरीज आ गई है, ठीक है। टेस्ट सीरीज UPPCL के लिए जो लगाना चाहे, मोस्ट रिवीजन वाला क्लास लेना चाहे, ठीक है, क्लास छूट जाती है, रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिल जाती है, ठीक है। SSC JE नॉन टेक का बैच भी है, नॉन टेक अपनी कमजोर नहीं छोड़नी है। टेक के बच्चे के साथ प्रॉब्लम यही होती है कि वो नॉन टेक पे काम नहीं करता है, करना पड़ेगा, ठीक है। और ये मोस्ट Expected क्वेश्चन वाला और UPPCL का भी टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है, ठीक है। इन सब पे अपना एक कोड एप्लीकेबल है जिसपे आपको 60% ऑफ मिल जाएगा, ठीक है, Y173, कूपन कोड वाई वन सेवन थ्री आप लगा सकते हैं, ठीक है, और आपका काम बन जाएगा। ठीक है, जैसे कि आपका जो रिवीजन बैच है तीन हज़ार रुपए का है, अगर आप वाई वन सेवन थ्री लगाओ सिक्सटी परसेंट ऑफ, ठीक है, तीन हज़ार का सिक्सटी परसेंट कम कर दिया, सिर्फ चालीस परसेंट में पड़ेगा, मतलब जानते हो। ठीक है, चलिए बाकी मिलते हैं और कमेंट करके जरूर बताया करिए कि कैसा आपको पसंद आता है, अच्छा लगता है, जो भी रिक्वायरमेंट होगी उसको फुलफिल किया जाएगा। ठीक है, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।